Quiz on Human Digestive System Subscribe कीजिए GK Basics चैनल को ऐसे ही knowledgeable वीडियोस पाने के लिए और साइट के bell बिटन को दबाना मत बुलिएगा Daily dose of quiz, information और बहुत सारा knowledge सबसे पहले जानने के लिए हमारे Instagram पेश GK Basics को follow कीजिए चल यह शुरू करता है Let's start What is the main purpose of the digestive system? Pachan Tantra का मुख्य काम क्या होता है? सही जवाब है to break down food खाना खाने से पचाने और उसे शरीर से बाहर निकालने की पूरी प्रक्रिया को digestive system यानि पाचन दंद्र कहते हैं Arrange the correct sequence of the steps involved in the process of human digestive system दिये गए इंसान के पचन तंद्र से जुड़ी प्रक्रिया का सही क्रम कौन सा है? सही जवाब है ingestion, digestion and egetion खाना खाने की प्रक्रिया को ingestion कहते हैं पचाने की प्रक्रिया को digestion और waste material शरीर से बाहर आने की प्रक्रिया को egetion कहते हैं Where is the last stage of the digestive system? पाचन तंद्र की आखरी अवस्था कहां होती है? सही जवाब है large intestine खाना पचाने में लगबग कितना समय लगता है? सही जवाब है 24 hours or more How long are the small intestines? छोटी आंत्रिया कितनी लंबी होती है? सही जवाब है 22 to 24 feet Small intestines 22-24 feet लंबी होती है जबकि large intestines 5 feet तक लंबी होती है Which term is associated with digestive system? कौन से शब्द पाचन तंद्र से संबंध रखता है? सही जवाब है इसो फैगस इसो फैगस याने अन्नप्रनाली जो खाने को गले से पेट तक पहुचाने का काम करती है How food travels from esophagus to stomach? खाना अन्नप्रनाली से पेट तक कैसे पहुचता है? सही जवाब है with the help of muscles Muscles खाने को पेट तक पहुचाती है क्या आपको पता है अगर इंसान सर के बल पे भी खड़ा हो जाए तो भी खाना पेट तक पहुच जाता है What are the first and last part of small intestines called? चोटी आतडियों के शुरू के और आखरी के भाग को क्या कहते है सही जवाब है deudanum and jejunum What help does liver do in digestion? Liver पाचन प्रक्रिया में कैसे मदद करता है? सही जवाब है producers juice Liver bile नमक juice का उत्पादन करता है जो की fats और vitamins को पचाने में मदद करता है How much amount of food and liquid can stomach hold? पेट एक समय में कितना खाना और पानी रख सकता है? सही जवाब है 4 liters पैसे 40 stomach का size एक मुठी जितना होता है लेकिन खाना खाने के बाद फूला हुआ stomach 4 liters तक खाना और पानी रख सकता है बहुत अच्छे दोस्तों बहुत बढ़िया यह Human Digestive System का वीडियो आपको कैसे लगा मुझे comment section में जलूर बताईए वीडियो पसंद आये तो like कीजिए और हमारे चानल को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share भी कीजिए जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ